हेलो दोस्तों, अगर आपने वर्स दोहजार चोविस में मैट्रिक की परिक्षा पास की है, तो आप के लिए एक बहुत ही सुनहरा आउसर है, सरकार के दौरा बिद्या धन अस्कॉलर सीप का योजना के तहट आपको 10.000 रुपया प्रती वर्स के हिसाब से आपको आगे की आवकों को और छात्रों को इस प्रकार की महतोपुर्ण योजनाओं का जानकारी नहीं होने के कारण विलाभ नहीं ले पाते और अपने सिक्षा को बेहतर नहीं बढ़ा पाते, तो ऐसी स्थिती में आज का इस वीडियो आपके लिए बेहधी महतोपुर्ण है, तो चलिए इसमें हम फॉर्म भरने की सारी प्रकरिय आपको बताएंगे, अपने मवायल से चाहें तो मवायल से भी आप अपना फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही अगर कंप्योटर से करना चाहते हैं, तो फॉर्म भरने यससे पहले आपको कुछ इसकी जो अस्कीम का लाम लेन के लिए कुछ पातरताएं हैं आप उसे देख लें ताकि आपको आगे परिशानी ना हूँ सबसे पहली बात इसमें तो है कि इस अस्कॉलर सीप को भारत के लगभग 16 राजियों में इसे चालू किया गया है जिसमें जहारखंड बिहार भी सामिल है तो 16 राजियों में यह लागू किया गया है 10,000 रुप्या प्रती वर्स आपको मैट्रिक की परिशा पास करने के बाद आगे की पढ़ाई के लिए निरंतर मिलती रहेगी अब इसमें दूसरी बात क्या है इस स्कॉलर्सीप का लाव लेने के लिए आपको जो मैट्रिक की परिशा दस्वी आपने पास की है तो उसमें आपको 75 परतीसत मार्क्स होना चाहिए अर्थात सभी चात्रों को इसका लाव नहीं मिलेगा जिनका मार्क 75 परसेंट से एवब है तो ऐसे चात्रों को सरकार उच शिक्षा के लिए सहायता करेगी लेकिन दिब्यांग चात्रों के लिए मात्र 65 परतीसत अंक ही अनिवार चाहिए दिब्यांग चात्र अगर हैं तो 65% मार्क सरलाए हैं तो उन्हें इसका लाख मिल पाएगा इसके बाद जो है वो आगे इसमें कुछ और करेटेरिया लागू की गई है कि जैसे आपकी परिवार का इंकम आए जो है वो दो लाख रुपए वार्सिक से अधिक नहीं होना चाहिए अर्थाति गरीव चात्रों के लिए सरकार का स्कीम है विद्याधन अस्कॉलर्सिप लाब लेकर अपना आगे की पढ़ाई को बढ़ा सकते हैं अब बात कर लेते हैं कि इसमें किन-किन दस्तावेजरों के आप सकता होगी तो इसमें आपको दस्वी अर्थात मैट्री का मार्च सीट लगाना होगा इसके साथ साथ आय परमानपत्र इंकम सेर्टिफिकेट आप जाती परमानपत्र भी आपको लगाना होगा और आपको मवाइल नंबर और पास्पोर्ट साइज एक फोटो के आप सकता होगी और तब ही आप आगे फॉर्म को फील अप कर पाएंगे तो ये तो हो गई इस फॉर्म को समझने और भरने की पूरी प्रक्रिया तो चलिए अब आपको फॉर्म कैसे भरेंगे इसका आपको प्रक्रिया बताते हैं तो गूगल में चलें या क्रोम ब्राउजर में चलें और उसके साथ फॉर्म भरने की प्रक्रिया को आपको हम बता चलिए तो हमने गूगल में बिद्याधन योजना का लिंक को पेस्ट किया और आगे बढ़ रहे हैं आपके स्क्रीन पे भी हम ये लिंक देते रहे हैं यहां से आप नहीं अगर लिख पाएंगे नहीं कंट्रोल कर पाएंगे तो आप description में हम दे रहे हैं वहां से सीधे copy करके आप Google में paste कर लिजएगा अब आप देखेंगे कि इस प्रकार का आपके पास front open होगा तो अब सबसे नीचे की और अगर आप आएंगे तो आप नीचे की और देखेंगे कि apply now यहां पे option आ रहा है आपको सीधा apply now पे click कर देना है आप जैसे ही apply now पे click करेंगे तो आपके सामनी कुछ इस प्रकार के फिर से एक page open हो जाएगा इसमें क्या है कि first name यहां डालना है last name डालना है और email आपको यहां पे email लिखना है और उसके बाद यहां पे select कर लेंगे gmail.com yahoo.com जो भी होगा उसे select कर लेंगे और उसके बाद एक password बनाना है यहां पे तो password आप बना लेंगे और उसके बाद register दे click करेंगे हम चलिए बनाते हैं इस प्रकार से हमने अपना detail भर लिया और password बनाते से मैं एक बार का ख्याल रखना है कि आप सबसे पहले capital letter देंगे उसके बाद a small letter देंगे और कुछ symbol का प्रयोग करेंगे इसके साथ साथ कुछ अंक का प्रयोग करते हुए register पे आपको click करना है तो आपने देखा कि यहां पे हमने अच्छे तरह से login का process उसे पूरा किया है और यहां पे ID password मेरा generate हो गया है अब यहां पर आप देखेंगे कि हमने जो यहां पे जो दिया था email और जो password बनाया था उस ID और password को यहां पे फिर से इंटर करके login पे click करना है यहां पे हमने अपना email और password जो ही बनाया था उसी इंटर किया और अब आगे बढ़ते हैं अकर आपको प्रोसेस पूरा नहीं होता है link activate नहीं दिखाता है तो ऐसी स्थिती में आपको अपने email को open करना होगा email में जो message गया होगा तो उसके message में आपको link को activate करना होगा तो इसमें जो please activate your account by clicking here जो लिखा हुआ है इस पे आपको click करना है आप जैसे ही click करेंगे तो अब आगे आपका फिर से email id और password आपका यहाँ पे मागेगा तो इस परकार से आप अपना email id और password को डाल कर आगे बहिए इस परकार आप देख सकते हैं कि आपके mobile में ही यह page open हो गया और आप किस state से हैं आप state का chain कर लिजिए आप यहाँ देखेंगे कि सभी 16 राज का यहाँ पी form open हो गया है और जैसे आंधरा प्रदेश, विहार, तेलांगना, केरला, उतर प्रदेश इस परकार से सभी state का यहाँ पे आपके show हो जाएगा और आप किस state से हैं तो उसी state को apply now पे क्लिक करें हम जारखन पे apply now करते हैं जारखन का form को फिल करके आपको दिखलाते हैं तो apply now पे हम क्लिक करेंगे, form open होगा आप देख रहे होगे कि form यहाँ पर open हो गया तो open होने की process जो है इसमें front पे आ गया है अब इससे हम भर कर आपको दिखलाते हैं personal detail में आपका नाम भरा हुआ होगा और interview place को चैन करें इसमें आप online यहाँ आपका interview होगा तो online करें gender, male, female को क्लिक कर लें उसके बाद आप अपना date of birth को select कर लें यहाँ पे calendar open हो जाता है जो भी आपका date of birth है उसे select करें तो हमने date of birth दे दिया physically challenged अगर आप हैं तो yes करें अन्य था no करें और उसके बाद student name यहाँ पर आप यहाँ submit करें उसके बाद आप अपना mobile number यहाँ पर दें जो भी आपका mobile number हो उसके बाद अगर यह same whatsapp number है तो yes कर दें अन्य था no करें और उसके बाद अब आप alternate number भी यहाँ पर डाल सकते हैं अगर नहीं आपकी इच्छा है तो न डालें उसके बाद permanent address जो है वो यहाँ पर डालें village post district district तो यहाँ खुद सो हो गया है और district को यहाँ पर select कर लेना है कि किस district से आप हैं वो इसे यहाँ पर include कर दें उसके बाद फिर से permanent address पर सेम है तो इसी पर आप click कर लेजिए वो खुद से fill हो जाएगा इसके साथ ही अब आपको फादर्शने में यहाँ पर डालना होगा फादर्श का mobile number यहाँ पर डाल दें और उसके बाद फिर वो करते क्या है जो भी यहाँ पर आपके अनुभर से आता है यहाँ पर बहुत सारे option आते हैं उसे click कर लेजिए उनका education क्या है तो जो भी उनका education है वो यहाँ पर post कर लेजिए आगे देखें मदर्श का नाम अपना डाले और उसी के बाद जो भी है इनका mobile नमबर भी आप यहाँ पर आपको देना होगा इसके साथ ही यह करते क्या है इनका भी जो है आप जो भी करते हैं यहाँ पर बहुत सारा option है आप इसे यहाँ पर select कर ले उसके बाद इनका education qualification क्या है अगर qualified है तो ठीक है और नहीं qualified है तो no education पर click कर ले इसके साथ ही अब आपको अपना 10th का details यहाँ पर डालना है उसके बाद फिर year of passing तो आप जिस वर्स में pass किया है हमने 2024 से यहाँ पर डाल दिया है किस अस्कूल से किये थे सरकारिय स्कूल से pass किये हैं या private से किये हैं तो government school को हमने डाल दिया मेडियम क्या था हिंदी इंगलिस तो हिंदी इंगलिस जो ही था आपका वो डाल ले उसके बाद कि बोर्ड क्या था CBSE था जारखन बोर्ड था या ICSE था इस परकार से आप उसे डाल आपने कितना percentage लाया है तो यहाँ पर % आप डाल दें तो हम यहाँ पर 78% डाल दें इसके बाद अभी यहाँ पर नेक्स्ट कॉलम में आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि आपने Intermediate की परिच्छा में Science Arts Sponsive Faculty लिया है तो यहाँ पर डालें उसके बाद passing year आपका कब होगा तो आप उसे यहाँ पर भर सकते हैं तो 24 में आपने admission लिया है तो 24-26 आपका session होगा तो उसे डाल लें और उसके बाद college का contact number यहाँ पर आपको डालनाओ institute का जो भी है वहाँ डाल उसके बाद किस medium का है तो आप इसे Hindi English जो भी है वो select कर लें type of institute government added है या government है जो भी है आप इसे select कर लें और यह central board है या state board इसे select करते हुए आगे बढ़ें institution का नाम यहाँ पर डाल दी उसकी बाद जहां पर आपने admission लिया है उस institution का यहाँ पर address डालना होगा इतना करने के बाद आपसे यहाँ पर family annual income यहाँ पर पूछा जा रहा है तो आप दो लाक से नीचे के अगर रहेंगे तो भी तो ही आप इसे जोग होंगे इसलिए एक से दो लाक जो भी income है उसे select कर लें उसके बाद फिर family members receiving बिद्याधन scholarship क्या आपके किसी family को बिद्याध इतना scholarship अगर मिलता है तो yes लिखे अने था यहाँ नो लिख करके आगे बढ़ें उसके बाद other detail को हम देखते है एक्स्टा activity अगर आपका कुछ है आपने किसी भी प्रकार का कोई NCC वगरा जो course होता है वो किये है तो yes करें अने था यहाँ पर no करते हुए आगे बढ़ें उ को यहाँ पर दे करके आगे बढ़ सकते हैं कुछ additional अगर और information देना चाहते हैं तो दुए अने था इसे छोड़कर आगे बढ़ें इसके बाद आगे जो column आता है वो यहाँ पर है कि how did how did you hear about विद्याधन विद्याधन scholarship के लिए आपने कहां से जानकारी ली तो आप यहाँ पर की कोई भी select कर सकते हैं social media से आपने जाना तो social media select करके यहाँ पर आप जैसे इस YouTube channel के माधम से जानकारी लिए हैं तो यहाँ पर आप information for you यहाँ पर आप दे सकते हैं इस channel का नाम और उसके बाद फिर यहाँ term and condition पे take out करके इसे submit पे click करें अब आप देखेंगे कि जैसे ही आप submit करते हैं तो इस परकार के फिर से एक page open हो जाता है अब यहाँ पे आपके photo और कुछ documents upload करना है और उसको आप final submission करना है इतना करने के बाद आप अब आगे अपना यहाँ पे photo upload कर सकते हैं करना होगा उसके बाद फिर add documents पे click करके जो भी income certificate है और जो भी documents है यहाँ पे आप submit करेंगे इसके साथ ही last में आप इससे final submission करके यहाँ पे print कर लेंगे या फिर अगर आपको कभी ऐसा महसूस हो कि फॉर्म भरने में कहीं त्रूटी होई हो तो यहाँ नीचे के कौने में edit form का option आता है पहले आप इससे edit कर लें इस तरह से आपका बिद्याधन scholar seek का form फिलप हो कि 15 जून तक इसकी अंतिम तिथी है आप उस तिथी से पहले इसे form को fill up कर लें और अपने email और mobile number पर लगाधार वार देखते रहें आपको सारे information दे दी जाएगी और online exam की प्रकरिया होकर आपका selection हो जाएगा और उसके बाद आपको 10,000 रुपे प्रतिवर्स के हिसाब से आपको section प्रकरिया को आगे बढ़ाने के लिए सरकार के ओर से दिया जाएगा तो इस योजना का आनंद लें और अपने बच्चों का भाविल से बेहतर बनाएं और अगर आप